अगे बढ़ने से पहले हमारे आपसे प्रार्थना है ख्रिम्या सोचें आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बाबू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्ध्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा Tally की इस वीडियो सिरीज के आज क्यथ्याय में हम आपको बताएंगे Tally में Multiple Lages कैसे बनाये जाते हैं तथा जो Lages बनाये गए हैं उन्हें Groups के साथ कैसे देख सकते हैं इससे पहले वाले वीडियो में हमने Single Lages यानि एक समय में एक Lages बनाना सीखा था इस वीडियो में हम Multiple Legers यानी एक साथ एक से अधिक Legers बनाने जा रहे हैं इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए आप इससे पहले वाली वीडियो भी ज़रूर देखें आगे पढ़ने से पहले आपको याद दिला दें कि सिर्फ वीडियो देखने से लाब नहीं होगा यदि आप इस वीडियो का सही लाब लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दू-तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें हमने टैली में सिंगल लेजर बनाते समय देखा था कि लेजर बनाते समय हमें उस लेजर से संबंधित ग्रूप भी चुनना होते हैं वैसे तो हमने आपको पहले जो परिभाशाइं बताई हैं उस आधार पर आप लेजर से संबंधित ग्रुप का निर्ने स्वया भी कर लेंगे किन्तु कई बार ये निर्ने करने में मुश्किल आती है ऐसे स्थिती में आप हमारी वीडियो चार्ट ओफ अकाउंट्स की मदद ले सकते हैं उसमें हमने बहुत ही सरल तरीके से ग्रुप का निर्ने कैसे करते हैं ये बताया है यहां हमने काम करने में आसानी हो उसके लिए हमें जो लेजर्स बनाने हैं उनके नाम और वे किस ग्रुप के अंतरगत आएंगे उसकी लिस्स बना ली है आगे ट्रांजिक्शन रिकॉर्ड करते समय हम आपको और अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करवाएंगे इस लिस्ट में दो बातें समझने की जरुरत है पहली, जब हमने कोई खरीद की होती है तब ही हमें उस पर डिसकाउंट मिलता है इसलिए इस डिसकाउंट को Purchase में से कम करना होता है और यही कारण है कि Discount Received Account Purchase Account Group में बनाया जाता है दूसरी, जब हम कोई माल बेचते हैं तब ही उस पर डिसकाउंट देते हैं इसलिए इस discount को sales में से कम करना होता है और यही कारण है कि discount allow account sales accounts group में बनाया जाता है अभी हम gateway of tally पर हैं multiple layers बनाने के लिए A की प्रेस करें फिर L की प्रेस करें और फिर multiple layers बनाने के लिए R की प्रेस करें देखें multi-layer creation window आ गई है सबसे पहले हमें under group में list of groups में से उस group का नाम select करना होगा जिसके अंतरगत हम layers बनाना चाहते हैं देखें हमें जो layers बनाना हैं उनमें सबसे ज्यादा layers indirect expenses से संबंधित हैं इसलिए सबसे पहले हम indirect expenses के अंतरगत आने वाले सारे layers बना लेते हैं उसके लिए यहां हम indirect expenses group से लेक्ट कर रहे हैं एंटरप्रेस करें यहां हमें एक एक करके उन layers के नाम देना होंगे जिने हम indirect expenses group के अंतरगत बनाना चाहते हैं हमने पहले laser का नाम telephone expenses यहां टाइप कर दिया अब एंटरप्रेस करेंगे देखें अंडर में group का नाम जो हमने उपर से लेक्ट किया था यहां भी अपने आप आ गया है अब यदि आपका कोई opening balance है तो वो यहां लिखतें अब एंटरप्रेस कर दे अब यहां दूसरे laser का नाम दे इसे तरह हमने सभी lasers के नाम दे दिये हैं देखें नीचे के और quit और accept लिखा है और उनके आगे उनकी shortcut की भी लिखी हुई है जैसा के आप देख रहे हैं Q और A के नीचे दो lines है इनका मतलब है कि quit यानी इस window को छोड़ने के लिए Ctrl और Q दोनों कीज एक साथ प्रेस करें और यदि आप ये window accept करना चाहते हैं तो Ctrl और A कीज को प्रेस करें हम इस window को एकसेप्ट कर रहे हैं अब है skip की प्रेस करके वापस Gateway of Tally पर चलते हैं अब है हमने किसी एक ग्रुप के अंतरगत एक साथ कई lasers बनाएं पर यदि आप एक ही साथ अलग-अलग ग्रुप के अंतरगत कई lasers बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बना सकते हैं आईए दिखते हैं A की प्रेस करें फिर L की प्रेस करें और फिर multiple lasers बनाने के लिए R की प्रेस करें यहां सबसे पहले हमें अंडर ग्रुप में list of groups में से all items सिलेक करना होगा चुकि all items पहले से ही selected है तो हमें सिर्फ एंटर प्रेस करना हैं अब एंटर प्रेस करेंगे list of groups में से हम जो laser बनाने जा रहे हैं उससे संबंधित group को सिलेक करेंगे हमने सिलेक किया purchase accounts group फिर एंटर प्रेस कर देंगे यदि कोई opening balance है तो वो यहां पर टाइप करें opening balance के बारे में भी हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था अब एंटर प्रेस कर दें अब यहां दूसरे लेजर का नाम लिखें और पहले बताई गई प्रक्रिया को दोहराएं हमें जितने भी लेजर्स बनाने थे उन सभी की details हमने यहां पर टाइप कर दी है अब control और A की से इस window को accept कर लेते हैं अब escape की से बाहर चलते हैं इसके पहले वाले वीडियो में हमने single laser बनाना और इस वीडियो में multiple lasers बनाना सीखा आई अब देखते हैं कि हमने जो lasers बनाए हैं उन्हें groups के साथ कैसे देख सकते हैं अभी हम gateway of telly पर हैं लेजर्स को groups के साथ देखने के लिए हमें reports में display में जाना होगा display के लिए d key प्रेस करें यहां से हमें list of accounts में जाना होगा उसके लिए L key को प्रेस करें कि देखिए list of accounts के अंतरगत list of lasers आ रही है इसकी मिशिश्टा यह है कि यहां हमें groups, subgroups और उनके अंतरगत बने lasers की details मिल रही है यहां हम यह भी कह सकते हैं कि यह हमारी company का chart of accounts है यदि आपको इस list में किसी भी group, subgroup या laser में कहीं कोई गलती दिखती है तो आप उस पर जाकर enter press करें यह देखिए alteration screen आ गई है alteration screen से आप अपनी गलती को ठीक कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं यह हम आपको आगे बताएंगे इसके बाद वाली वीडियो में आप जानेंगे single laser और multiple lasers में आने वाले display और alter options के बारे में साथ ही दिखेंगे laser को delete कैसे करते हैं कर दो